नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Shomu's Biology की और एक हेल्थ वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मॉक्स और amoxicillin 500 मेडिसिन के बारे में। Amoxicillin 500 मेडिसिन अलग अलग ब्रांड नेम में अवेलेबल है मार्केट में। और ये amoxicillin मेडिकेशंस क्या है, कब दिया जाता है, क्यों दिया जाता है, कैसे इसको लेना है और इसके बारे में आपको ये जानना है कि antibiotic मेडिसिन को आपको कैसे ट्रीटमेंट में यूटिलाइज करना है। अदरवाइज antibiotic रेजिस्टेंस बढ़ता जा रहा है और ये बहुत ही एक आ, सोचने वाली कंसर्न है। इसी के कारण ये सीरीज ऑफ वीडियो हम बना रहे हैं। तो आज बात करेंगे amoxicillin 500 टैबलेट के बारे में। capsule, ये टैबलेट फॉर्म में होगा, amoxicillin 500 capsule फॉर्म में है। यहाँ पर ये एक एग्जाम्पल ऑफ एक पर्टिकुलर amoxicillin जो capsule फॉर्म में है। तो amoxicillin मेडिकेशंस antibiotic मेडिकेशंस होता है। antibiotic क्या होता है? antibiotic एक ऐसा ड्रग, एक ऐसा कंपोनेंट जो बैक्टीरिया को मारता है। बैक्टीरिया को मारता है मतलब हमारे शरीर के अंदर जो इन्फेक्शन बैक्टीरिया कॉज करते हैं, जिस इन्फेक्शन के कारण हम हम बीमार होते हैं, जैसे कि मान लो अल्सर हो गया, पेप्टिक अल्सर, जो स्टोमक के अंदर घाव जैसा हो जाता है उसको पेप्टिक अल्सर। वो पेप्टिक अल्सर होना एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण होता है। जो बैक्टीरिया वो पेप्टिक अल्सर कॉज करता है उसका नाम होता है हेलिकोबैक्टर पिलोरी। वैसे ही निमोनिया है, फेरेंजाइटिस हो सकता है, जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है। और मॉक्स टाइप का और amoxicillin antibiotic जो है, amoxicillin 500 antibiotic, ये amoxicillin 500 मतलब 500 मिलीग्राम, तो amoxicillin 500 antibiotic दिया जाता है ज़्यादातर केसेस में रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन में। रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हो गया, उसके साथ साथ आपको लंग इन्फेक्शन हो गया, ईयर, नोज, थ्रोट, ये सारे एरिया का जो इन्फेक्शन है वहाँ पर amoxicillin प्रिस्क्राइब किया जाता है। उसके साथ साथ amoxicillin 500 ड्रग दिया जाता है पेप्टिक अल्सर की ट्रीटमेंट के लिए। किसी को अगर पेप्टिक अल्सर है वहां पे भी amoxicillin 500 देकर ट्रीटमेंट किया जाता है। Apart from that amoxicillin 500 soft tissue infection में भी काम आता है। जो बॉडी में सॉफ्ट टिश्यू होते हैं, जगह के इंटरनल ऑर्गन के टिश्यूज होते हैं, वो टिश्यूज में भी इन्फेक्शन अगर होता है तो उसको भी हम amoxicillin 500 मेडिकेशंस और antibiotic से ठीक कर सकते हैं। तो ये सारे जो ब्रॉड अलग अलग किस्म के बैक्टीरियल इन्फेक्शन उसको antibiotic amoxicillin 500 ठीक करता है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट antibiotic है हमारे लिए। अब बात करते हैं amoxicillin 500 की डोजेज। देखो डोजेज तो वैरी करता है, डॉक्टर डिसाइड करेंगे डोजेज क्या होगा, मगर जनरल कंडीशन में amoxicillin tablet को दिन में दो टैबलेट दिया जाता है या फिर दो capsule दिया जाता है 500 मिलीग्राम का। तो 500 amoxicillin 500 दिन में दो बार खाने के बाद दिया जाता है, मतलब खाने के बाद एक घंटे, एक घंटे डेढ़ घंटे के अंदर आपको ये ले लेना चाहिए। ब्लैंक मतलब खाने से पहले नहीं लेना है antibiotic का। antibiotic जो भी दिया जाता है वो खाने के बाद ही दिया जाता है, मीन्स विथ फूड लिया जाता है। अब ये amoxicillin 500 हो सके आपको दिन में एक लगी या दो लगी या तीन लगे, डिपेंड करता है डिपेंड करता है कि कौन सी इन्फेक्शन है, कैसे है, क्या बात है, वो आपके डॉक्टर डिसाइड करेंगे। मगर याद रखना है जितना दिया गया है, जैसे प्रिस्क्राइब किया गया है, आप ऐसे ही इसको लो।
और ये जनरली पाँच दिन, तीन दिन या पाँच दिन या सात दिन के लिए आपको दिया जाएगा, कभी कभार तो दस दिन के लिए भी, अब डिपेंड करता है कौन सी इन्फेक्शन में ये दिया जा रहा है। और ये डोजेज सबसे महत्वपूर्ण होता है एक antibiotic के लिए, इसी के कारण ये वीडियो सीरीज हम बना रहे हैं। इस वीडियो का मतलब ही है कि आप antibiotic का मिस यूज़ करना बंद कर दें, क्योंकि ये amoxicillin है तो बहुत ही तगड़ा antibiotic, मगर इस antibiotic के खिलाफ बैक्टीरियल रेजिस्टेंस शो कर चुका है ऑलरेडी। तो हुआ ये है कि कुछ लोग जो है amoxicillin 500 मेडिकेशंस उनको दिया गया, वो ये डोजेज को ठीक से मेंटेन नहीं किए। क्या किए वो, अगर पाँच दिन के लिए दिया गया है, डेली दो लेने को लिए कहा गया है, तो वो दो दिन लिया, ठीक हो गया, छोड़ दिया। ऐसे बहुत लोग करते हैं। और इसके करने से क्या होता है कि अंदर कोई एक दो बैक्टीरिया अगर बच जाता है, कुछ कारण, कुछ इंटरनल चेंजेस करते हैं बैक्टीरिया, जो उनके जो क्रोमोसोम, मतलब हम बैक्टीरियल क्रोमोसोम बोलते हैं, उसमें कुछ चेंजेस जिसको म्यूटेशन कहते हैं, वो म्यूटेशन के कारण उसको एक antibiotic के प्रेजेंस में जीने का कुछ ज़रिया मिल जाता है। सिंपल से अगर बात करें तो, तो बैक्टीरिया जो है वो कुछ ना कुछ ट्राई करता रहता है कि कुछ antibiotic आएगा मुझको मारने की कोशिश करेगा, तो आप ट्राई करोगे ना, कोई अगर आपको मारने की कोशिश कर रहा है तो आप कुछ करके वो बचे, तो बैक्टीरिया भी वो कोशिश करता है कि amoxicillin आ रहा है, आ रहा है, ठीक है कोई बात नहीं, मैक्सिमम बैक्टीरिया मर रहा है, कोई एक दो बैक्टीरिया अगर छूट जाए, कोई म्यूटेशन उनमें हो जाए, बस वो छूट गया, तो वो क्या करेगा ना, वो अगले जनरेशन अगले जनरेशन अगले जनरेशन करते वो डिवाइड करता रहेगा। अब डिवाइड करते करते वो एक इंसान में तो नहीं रहेगा, वो एक इंसान से, क्योंकि बैक्टीरिया जो है जर्नी करता है एक इंसान से एक और एक इंसान में, उससे और एक इंसान में, तो ऐसा क्या होगा, आप ये काम के आपको पाँच दिन में antibiotic दिया गया, आप दो दिन लेके छोड़ दिए, मगर आपसे वो म्यूटेटेड बैक्टीरिया जो है निकल के आपके घर की कोई दूसरे इंसान में पहुंच गया। वो आपके बेटे या बेटी को हो सकता है या फिर कोई और इंसान को आपके पड़ोसी में हो सकता है, पड़ोस में। तो इससे क्या होगा, धीरे धीरे वो बैक्टीरिया स्प्रेड करने लगा, जो कि अब amoxicillin रेजिस्टेंट बैक्टीरिया कहलाएगा, क्योंकि अब अगर हम amoxicillin दे भी दें तो भी वो बैक्टीरिया नहीं मरेगा, क्योंकि उस बैक्टीरिया में उसके अंदर amoxicillin के खिलाफ लड़ने का जो टेक्निक है वो उसमें पता चल चुका है। तो ऐसे करते करते आज के ज़माने में antibiotic का मिस यूज़ करते करते, ऐसे अच्छे एंटीबायोटिक्स का मिस यूज़ करते करते हमारे पास एंटीबायोटिक्स बहुत कम बचा है, जिससे कि ट्रूली हम एकदम बेफिक्र होकर देंगे और कहेंगे यार आप ठीक हो जाओगे। नहीं होता है। इनफैक्ट छोटे छोटे केसेस में एंटीबायोटिक्स दिया जाता है, उसमें ट्रीटमेंट ठीक से नहीं होता। लोग बोलते हैं कि antibiotic दवा भूल लिखा है, दवा गलत है, दवा काम नहीं कर रहा है। दवा की गलती नहीं होता है हर वक्त, गलतियां लोगों से होते हैं, क्योंकि लोग अभी भी इंडिया में जाके आप कहोगे कि मुझे amoxicillin 500 चाहिए तो कोई भी मेडिसिन शॉप आपको दे देंगे without asking for a prescription. और ये antibiotic without prescription sale होना एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और जिसको रोकना, रोकने की कोशिश चल रहा है मगर नहीं हो पा रहा है। तो ये एक चीज़ आपको ऑलवेज ध्यान में रखना है कि antibiotic को बहुत सहूलियत से यूज़ करना चाहिए। Otherwise it's a blessing, but ये अगर रेजिस्टेंट बैक्टीरिया ग्रो कर जाएगा तो यही आपको मारेगा, क्योंकि आपके पास कुछ नहीं रहेगा खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए जब आपको सच में एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन होगा। तो ये चीज़ हमेशा याद रखना, कोई भी antibiotic के लिए ये बात स्टैंड करता है, amoxicillin के लिए भी ये स्टैंड करता है। अभी हम बात करते हैं कि amoxicillin antibiotic का डोजेज कैसे लेना है। देखो जनरली ये दिन में दो लेना होता है खाने के बाद, ऐसे ही तीन दिन, पाँच दिन, सात दिन डिपेंड करता है, आपको दिया जाएगा। इस लेने के लिए कुछ कुछ प्रोटोकॉल जैसे कि ये amoxicillin antibiotic is safe to take with alcohol, और ये प्रेगनेंसी में भी, लैक्टेटिंग मदर्स में भी लिया जा सकता है विदाउट एनी प्रॉब्लम। मगर कोई किडनी डिजीज़ या फिर लिवर डिजीज़ हो किसी को तो amoxicillin antibiotic जो है वो आ, बहुत डिफिकल्ट होता है उन लोगों में, वो जाना प्रॉब्लम हो सकता है। तो वहाँ पे अगर लिवर और किडनी डिजीज़ है किसी को तो antibiotic amoxicillin नहीं लेना है। अब amoxicillin antibiotic amoxicillin 500 का आ, क्या प्रॉब्लम, मतलब amoxicillin 500 का साइड इफेक्ट्स क्या हो सकता है। देखो amoxicillin बहुत ही अच्छा मेडिकेशन है जो कि यूज़ होता है आ, ना तो सिर्फ रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस में, दांतों की इन्फेक्शंस में, उसके साथ मैंने आपको कहा कि अल्सर्स में भी यूज़ होता है और यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में भी यूज़ होता है। तो वहाँ पर ये दिया गया था। तो कुछ कुछ जगह पे क्या होता है, ज़्यादा मात्रा में अगर ये antibiotic आपके बॉडी में आ जाता है, क्योंकि antibiotic तो बैक्टीरिया को मारेगा और ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम antibiotic है, मतलब ये कोई स्पेसिफिक बैक्टीरिया को नहीं मारेगा, जो भी टाइप के बैक्टीरिया शरीर के अंदर ये उसको मारने की कोशिश करेगा। तो शरीर के अंदर हमारे अच्छे बैक्टीरिया भी होता है जो इंटेस्टाइन के अंदर होता है, तो वो अच्छे बैक्टीरिया को अगर amoxicillin मार देगा तो क्या होगा, उसके उसके वजह से डायरिया हो सकता है। तो जिसको antibiotic मेडिएटेड डायरिया बोलते हैं, वो डायरिया हो सकता है amoxicillin 500 antibiotic की ज़्यादा यूज़ करने से, एक्स्ट्रा डोजेज हो जाता है। तो, तो वहाँ पर भी उसको रिस्ट्रिक्ट करने के लिए हमारे पास ऑप्शंस हैं कि हम ज़्यादा मात्रा में बॉडी के अंदर अच्छे बैक्टीरिया भी लें। ऐसे टैबलेट्स और कैप्सूल्स भी आते हैं जहाँ पर अच्छे बैक्टीरिया के सप्लीमेंट दिया जाता है, जिसको हम प्रोबायोटिक्स और प्रीबायोटिक्स बोलते हैं। तो प्रोबायोटिक के सप्लीमेंट इसके साथ लेना होता है अगर किसी को antibiotic mediated diarrhoea हुआ है तो। तो अपार्ट फ्रॉम that कुछ नोजिया, वॉमिटिंग, ऐसा कुछ रैश वगैरह हो सकता है किसी को, अगर एलर्जी हो तो वो हो सकता है amoxicillin 500 से। बाकी के काज तो सही है, बाकी के काम बिल्कुल amoxicillin 500 is working like a blessing, बहुत अच्छा काम करता है। और ये amoxicillin, मगर ये प्रॉब्लम जो है विद amoxicillin के, उस amoxicillin का रेजिस्टेंस बैक्टीरिया तैयार हो चुका है और वो है, और रेजिस्टेंस बहुत बार होता है। रेजिस्टेंस को रोकने के लिए हम amoxicillin मेडिकेशन को मॉडिफाई करके उसके साथ कुछ और चीज़ें ऐड करके मेडिसिन बनाते हैं, जिससे कि जो ये जो रेजिस्टेंस वो कम हो पाए। उसके बारे में भी दूसरे वीडियो में बात करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। आशा करते हैं amoxicillin 500 के बारे में आपको पता चला, amoxicillin tablet या फिर capsule के बारे में आपको पता चला।
इसको बहुत रिस्पॉन्सिबली यूज़ करें, डॉक्टर जैसे कहा गया है, जिस हिसाब से डोजेज लेने को लिए कहा गया है उस हिसाब से यूज़ करें तो बेहतर रहेगा। That's all about amoxicillin 500 antibiotic. If you like this video please hit the like button, share करें वीडियो को दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, ताकि उनको भी ये इंफॉर्मेशन मिल पाए। ठीक है, थैंक यू। और रिक्वेस्ट है कि antibiotic को मिसयूज़ ना करें, क्योंकि आप खुद की जान को ही नहीं बाकी लोगों को जान को भी आ, और फ्यूचर जनरेशन को भी आ, बहुत ज़्यादा गंभीर समस्या में डाल रहे हैं। तो चलिए बात करते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में। Thank you, bye.